Throbbing का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Throbbing का अर्थ होता है थ्रोब करते हुए होना या थ्रोब करने वाला, यानी कि थ्रोब का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म होती है Throbbing. और थ्रोब का अर्थ होता है धड़कना, स्पंदन करना, कांपना, टीस मारना या धक धक होना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उनकी आवाज़ भावना से कांप रही थी तो आप कहेंगे his voice was throbbing with emotion, his voice was throbbing with emotion. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह नदी जीवन से स्पंदित है तो आप कहेंगे the river is throbbing with life, the river is throbbing with life. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसका दिल उत्साह से धड़क रहा था तो आप कहेंगे his heart was throbbing with excitement, his heart was throbbing with excitement.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।